Hello everyone and welcome to the channel of KV Teachers Guild. So students, today in this video we are going to start a new chapter of class 3rd EVS which is House Like This. ये क्लास थर्ड का एटीन Chapter है EVS का। आज ये इसकी फर्स्ट वीडियो है। इस वीडियो में मैं आपको NCERT का जो Chapter है वो एक्सप्लेन करूंगी, उसके जो Question Answers हैं हम लोग वो भी डिस्कस करेंगे। उसके बाद जो क्वेश्चंस इसमें से बीच से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं जो KV की वर्कशीट में है, वो मैं आपको वर्कशीट वाली वीडियो में कराऊंगी एंड then उसके बाद एक क्विज आएगी आपकी। ये तो आप जानते हैं कि सीक्वेंस से हम लोग चलते हैं। This is the very first video. तो चलिए Chapter शुरू करते हैं, देखते हैं कि अ House Like This मतलब कि ऐसा भी एक घर क्या है, इसमें कि, किस टाइप के हाउसेस की ये बात कर रहे हैं। उससे पहले अगर आप नए हैं चैनल पर तो वीडियो के नीचे राइट साइड में रेड कलर से सब्सक्राइब लिखा होगा, उसको टैप कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए सो दैट नेक्स्ट टाइम कोई भी वीडियो आपकी क्लास की आए तो you don't miss that. Chapter number 18, a House Like This. My name is Naseem. एक बच्चा आपको अपनी स्टोरी बता रहा है, उसका नाम नसीम है। I live in Srinagar, Srinagar में वो रहता है। सिंस यस्टरडे, कल से there is lot of activity in our school, हमारे स्कूल में बहुत सारी एक्टिविटीज़ हो रही है। It will go on for a week, और ये एक वीक तक चलेगी, एक हफ्ते तक ये चलेगी। डू यू नो वाई? आप जानते हैं क्यों? There is a camp being held in our school, हमारे स्कूल में कैंप लगने वाला है। Children have come from many places for the camp, बच्चे अलग-अलग जगहों से आए हैं कैंप के लिए। Tents have been put up in the ground for everyone to stay, और सबके रहने के लिए टेंट्स लगाए गए हैं। ये देखिए, ये आपको श्रीनगर का दिखाया हुआ है। ये तो आप जानती हैं कि वहाँ पर आपके माउंटेन्स काफ़ी है, जो कि पीछे पिक्चर में भी आपको दिख रहा है, और ये टेंट्स लगाए हुए हैं। We have decorated the school beautifully, हमने बहुत सुंदर स्कूल को डेकोरेट किया है। Some children have used pieces of clothes to make steam, streamers for the doors. Streamer कुछ लॉन्ग, लंबी, नैरो स्ट्रिप होती है मटेरियल की, जो कि डेकोरेशन के लिए यूज़ की जाती है। आपने भी शायद देखा होगा, पतली पतली सी स्ट्रिप्स होती हैं ऐसे, जो कि आप डोर्स पर लगा देते हैं डेकोरेशन के लिए। बच्चे स्कूल्स में दिवाली वगैरह पे डेकोरेट करते हैं तो भी उनको यूज़ करते हैं। ये बनी बनाई भी मिलती है मार्केट में, कलरफुल होती है, ऐसे बहुत पतली पतली सी होती है, है ना। तो उन बच्चों ने क्या किया है, वो बनाए हैं क्लोथ्स पीस को यूज़ करके, कपड़ों को यूज़ करके डोर्स के लिए, दरवाज़ों के लिए। Some have made posters using almond shell while other have made rangolis using dry leaves and sawdust. Sawdust हम कहते हैं लकड़ी का बुरादा जो होता है, जब लकड़ी को बहुत पतला पतला काटते हैं, चूरा जिसको आप कह सकते हैं, है ना। सॉडस्ट वैसे तो एक ही वर्ड होता है, S A W D U S T, okay. तो बच्चों ने कुछ पोस्टर्स भी बनाए हैं आलमंड शेल्स जो होती है आपकी, उसको यूज़ करके। कुछ ने आलमंड बादाम होते हैं, आपने अगर शेल देखी हो उसके ऊपर की, कई बार बच्चे उनको अलग करके बहुत डेकोरेटिव सी चीज़ें बना देते हैं। बादाम के ऊपर का जो शेल होती है बहुत कठोर होती है वो, है ना, तो उसको यूज़ करके बनाया है, रंगोली बनाई है। उसके बाद ड्राई लीव्स से, सूखी हुई पत्तियों से या फिर लकड़ी का बुरादे को यूज़ करके, यानी कि जो चीज़ें इजीली अवेलेबल है उन्हीं से कपड़ों से डेकोरेट कर रहे हैं स्कूल को। कपड़े से आपके स्ट्रीमर्स बना लिए, सॉ डस्ट से रंगोली बना ली, है ना, कुछ ऐसा खरीदा नहीं है। नेक्स्ट है today is the first day of the camp. आज कैंप का पहला दिन है। वी आर वेरी हैप्पी, हम लोग बहुत खुश हैं। In the morning we all got together and sat down on the ground in a circle. सुबह सुबह हम उठे और सभी लोग एक सर्कल में बैठ गए। Each of us introduce our self and spoke about where we came from. हम सबने आपस में बात की और बताया, इंट्रोड्यूस किया अपने आप को और बताया कि हम लोग कहाँ से हैं and what we like to eat, और हमें क्या खाना पसंद है। Children brought pictures of their families and their homes. बच्चे अपनी फैमिली की, अपने घरों की पिक्चर्स भी लाए थे। Everyone spoke about their homes. सब अपने घरों के बारे में बात करते हैं। Bhupen's group was the first to talk. सबसे पहले भूपेन का ग्रुप जो है वो बताता है। Bhupen introduced himself and said. Bhupen अपने आप को इंट्रोड्यूस करता है और बताता है, ये देखिए ये है भूपेन और ये है इनका घर। अब ये कहाँ से है, कहाँ पर ऐसे घर होते हैं, देखिए ये कहते हैं I have come from Molan village in Assam. मैं आसाम के मोलान गांव से आया हूँ। It rains heavily in our place. हमारे यहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होती है। Hence we our houses are made almost ten to twelve feet above the ground. इसलिए हमारे जो घर है वो ग्राउंड से कम से कम टेन टू ट्वेल्व फीट ऊपर बनाते हैं हम लोग। They are made on strong bamboo pillars, जो कि आप देख सकते हैं वो बहुत स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग तो करना ही पड़ेगा, उसके ऊपर आपको घर बनाना है पूरा, तो स्ट्रॉन्ग बैम्बू के पिलर्स पर वो बनते हैं। The inside of our house are also made of wood. हमारे घर का जो इनसाइड, अ, जो है, इंडोर्स जो है वो भी वुड का ही बना होता है, लकड़ी का ही बनता है, जो कि आपको पिक्चर में दिखाया भी हुआ है। तो सबसे पहले तो आप ये ध्यान रखेंगे कि आसाम में बारिश बहुत होती है और वहाँ पर इस तरीके के घर बनाए जाते हैं जहाँ बारिश ज़्यादा होगी, तो क्योंकि नीचे तक पानी भरा रहता है जनरली, है ना, तो घरों में ना भर जाए या फिर थोड़ा सा डैम्प ना हो जाए घर, है ना, सीलन आ जाती है घरों में जब बारिश बहुत ज़्यादा होती है। तो आप तो जानते हैं कि नॉर्थ ईस्ट में ऐसी ऐसी जगह है जहाँ पर रोज़ ही बारिश होती है, माउसिनराम, चेरापूंजी, तो वहाँ पर ऐसे घर बनाए जाते हैं। ओके, चलिए, why are houses made on bamboo pillars where Bhupen live. अब आपके लिए क्वेश्चन है। अब सो सबसे पहले तो आपको ये बताना पड़ेगा कि भूपेन है कहाँ से। भूपेन इज़ फ्रॉम आसाम, क्योंकि वो आसाम से है, इज़ फ्रॉम आसाम। और आसाम में क्या होता है, Assam receives receives very heavy rainfall, वहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होती है। Okay, that is why so houses are made on bamboo pillars. Okay, बस इतना ही लिखेंगे हम लोग। So houses are made on bamboo pillars. Okay, बारिश बहुत ज़्यादा होती है इसलिए बैम्बू पिलर्स पर घर बनाए जाते हैं। आगे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, What kind of roof do these houses have, why are they made like this. तो पहले रूफ आपको पिक्चर में दिखा देते हैं। देखिए इन हाउसेस की रूफ कैसे है, ये देख रहे हैं आप लोग। तो और स्लांटिंग रूफ है, और इसका रीज़न क्या है स्लांटिंग रूफ का। तो सबसे पहले तो टाइप ऑफ रूफ लिख दीजिए, these houses have slant roof. और ऐसा क्यों है? So that water does not stay at the roof and create leak. आपके घर की छत अगर फ्लैट होगी और बारिश बहुत ज़्यादा होती है, दिन में हुई, रात को हुई, शाम को हुई, तो क्या होगा, पानी अगर बार बार पड़ता रहेगा उसके ऊपर तो रुकता रहे है ऐसी छत पर पानी, तो क्या होगा, उससे आपके घर में जो है थोड़ी सी नमी आ जाती है, लीक हो जाता है या फिर डैम्पनेस आ जाती है घर में। इसलिए छत ऐसे बनाई जाती है ऐसे घरों की ताकि पानी यहाँ पर गिरे और फिर वो फिसल कर नीचे चला जाए, रुके ना छत के ऊपर। ओके, पहले तो आप ये लिखेंगे these houses have slant roof, slanting roof, slant roof होती है। और फिर पूछा हुआ है कि क्यों होता है ऐसा, so that water does not stay at the roof and create leak. Okay, तो ये इस क्वेश्चन का आंसर होगा। नेक्स्ट है how does one enter these houses. अब क्योंकि उसके ऊपर बने हुए हैं तो इन पे चढ़ेंगे कैसे, नीचे इनके बैम्बू है, आपने देखा होगा ऊपर हाउसेस बने हुए हैं ऐसे, तो इनके ऊपर चढ़ा कैसे जाता है आपने अगर देखो, मैं दोबारा से आपको हाउस दिखा देती हूँ, क्वेश्चन हट जाएगा। लेकिन आपने देखा ये रहा वुडन स्टेयर्स यहाँ पर बनाई हुई है, या फिर लैडर आप रख सकते हैं। ओके, तो इसका आंसर आप लिखेंगे वुड की ही होगी वो भी, कि one enter these houses by, one enter these houses by wooden ladders या फिर स्टेयर्स। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है at night the ladder is remove from the house, can you tell why. रात में लैडर को हटा दिया जाता है, दिन में आप लगा के रखें क्योंकि ऊपर आना जाना होता है, रात में हटा के रख देते हैं आप लोग, ये इस तरीके की होती है सीढ़ी हटा के रख दी, क्या आप बता सकते हैं क्यों? तो ऐसा इसलिए किया जाता होगा ताकि कोई अनवांटेड एनिमल या फिर कोई थीफ वगैरह ना घुसे, चढ़ने के लिए कुछ फिर है ही नहीं, बारह फीट की हाइट पे ये बना हुआ है, कोई आदमी ऐसे तो नहीं चढ़ सकता ना, उसको लैडर चाहिए होगी, तो इसलिए रात को इसको रिमूव कर दिया जाता है। तो इसका आंसर आप लिखेंगे सो दैट अनवांटेड एनिमल और person does not enter in the house, enter the house. Okay, चलिए, तो ये इसके क्वेश्चन है और सभी क्वेश्चन ही इंपॉर्टेंट है जितने भी इसमें दिए हुए हैं आपको। आगे आते हैं, now it was Chameli's turn. अब चमेली की टर्न थी, देखिए ये चमेली है और ये इनका घर इन्होंने बताया हुआ है। अब ये बताती हैं, I have come from Manali which is a hilly area. मैं मनाली से आई हूँ जो कि हिली एरिया है, हिल्स है वहाँ पर। मनाली हिमाचल प्रदेश में है, एच पी, ओके, जो कि एक hilly area. At our place it rain heavily and snow as well. हमारे यहाँ पर बारिश भी होती है और स्नो भी बहुत ज़्यादा होती है, स्नोफॉल भी होता है, बर्फ़ भी गिरती है। When it is very cold, जब बहुत ठंड होती है, we like to sit in the sun, तो हमें अच्छा लगता है कि हम धूप में बैठे। Our houses are made of stone and wood, हमारे जो घर है वो स्टोन के, पत्थरों के और वुड लकड़ी के बने होते हैं। ओके, ये इनका हाउस है। ट्री में देखिए लीव्स भी नहीं है ठंड के कारण। अब क्वेश्चन है नीचे, in what area is Chameli's house. Chameli का ए, जो घर है वो किस एरिया में है? ये तो चमेली ने हमें खुद ही बताया है, तो आप लिखेंगे Chameli's house is in hilly area. Hilly area में जहाँ पर हिल्स हैं। ओके, आप चाहे तो नाम भी लिख सकते हैं मनाली, चलिए ब्रैकेट में लिख देते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the similarity in the roof of Chameli's and Bhupen's house. Chameli और भूपेन के घरों की जो छत है उनमें क्या सिमिलैरिटी है? तो दे बोथ आर स्लैंटिंग. हमने देखा ना अभी उसके घर की छत जो थी वो भी ऐसी ही थी, दे बोथ आर स्लैंटिंग. इसको स्लैंट बोलते हैं, स्लैंटिंग लाइन शायद आपने पढ़ा भी होगा सेकंड क्लास में, standing line, sleeping line, slanting line, जो थोड़ी सी टेढ़ी होती है, तो छत इस तरीके से बनाई जाती है। They both are slanting, slant भी लिख सकते हैं आप। नेक्स्ट है, how do roof help in these area. अब यहाँ पर ऐसी रूफ क्यों बनाई जाती है? क्योंकि यहाँ पर भी बारिश होती है या फिर स्नो पड़ती है। बर्फ़ अगर गिरेगी और घर की छत ऐसी होगी तो बर्फ़ गिरती जाएगी, गिरती जाएगी, ऊपर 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 पूरा ढेर लग जाएगा, पता चला घर ही टूट गया बर्फ़ के बोझ में। तो इसलिए ताकि बर्फ़ अगर गिरती है, स्नोफॉल अगर होती है तो वो फिसल के नीचे आ जाए, है ना, यही रीज़न होगा। तो इसका आप रीज़न लिखेंगे, to not let the water and snow collected, collected, ये नीचे लिखा नहीं जाएगा, on the roof, on the roof, ताकि रूफ पर पानी या फिर स्नो इकट्ठी ना हो, कलेक्ट ना हो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अच्छा, आगे नेक्स्ट स्टूडेंट की बारी है अब, Mitali and Arjun, sorry Anuj. Mitali and Anuj said, Mitali and Anuj have come from Delhi. दोनों बच्चे दिल्ली से आए हैं। They showed pictures of Delhi to everyone. उन्होंने दिल्ली की पिक्चर दिखाई सभी को ही। In the one picture seeing very high buildings, आपको यहाँ पर दिख रही होगी बहुत हाई बिल्डिंग्स हैं।
Bhupen said oh such tall houses तो भूपेन कहता है, अरे इतने बड़े बड़े घर how do you climb up तुम ऊपर कैसे चढ़ते हो? तो ये इसके लिए तो लिफ्ट्स यूज़ होती है तो आपको पता होगा, लेकिन आप बता सकते हैं इसका रीज़न क्या है? जो बड़े बड़े शहर होते हैं, अगर आप जाएँ, वहाँ पर आपको मल्टी स्टोरीड बिल्डिंग देखने को मिलेगी। कारण ये है कि वहाँ पर पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है। आप देखते हैं विलेजेस से लोग, छोटे शहरों से लोग बड़े शहरों में जाके बस जाते हैं। तो लोग बहुत ज़्यादा हो गए लेकिन जगह तो उतनी ही है। इसलिए ऐसे मल्टी स्टोरी हाउसेस बनाने पड़ते हैं, घर के ऊपर, घर के ऊपर घर, जिससे कि थोड़ी सी जगह में ज़्यादा लोग रह सकें। लुक एट दीज हाउसेज इन घरों को देखो and find out if there are similar houses in your area also और पता करो कि आपके आसपास भी कोई इस तरीके का हाउस है या फिर नहीं। अगला क्वेश्चन है how do people go up in the multi storey building इतनी मल्टी स्टोरी जो बिल्डिंग है, जिसमें कई सारी स्टोरीज होती हैं, उनमें किस तरीके से लोग ऊपर जाते हैं? तो इसके लिए आप लिखेंगे दे यूज़ स्टेयर्स या तो वो स्टेयर्स यूज़ करते हैं, सीढ़ियाँ होती है, या फिर लिफ्ट यूज़ करते हैं। ओके और इस चैप्टर को अभी इतना ही हम लोग करेंगे, बाकी इसका मैं पार्ट टू में कराऊँगी। रेस्ट जो क्वेश्चंस हैं आपके, बाकी बच्चों के जो एक्सपीरियंसेस है, वीडियो बहुत लंबी नहीं होगी। अभी हमने तीन हाउसेस के बारे में यहाँ पे पढ़ा। एक जो कि आपके बैम्बू के ऊपर बनाए जाते हैं, जो हमने देखा आसाम में, रीज़न है क्योंकि वहाँ पर बारिश बहुत ज़्यादा होती है और उनकी छत जो है वो स्लैंटिंग होती है और ये किसके बने होते हैं? लकड़ी के बने होते हैं। नेक्स्ट हमने देखा हाउसेज जो कि हिली एरियाज़ में होते हैं, जो कि स्टोन और वुड के बने होते हैं, क्योंकि यहाँ पर स्नोफॉल भी होती है, बारिश भी होती है और इनके भी जो छतें हैं वो स्लैंटिंग ही होती है। थर्ड हमने मल्टी स्टोरी बिल्डिंग देखी जो कि आपके जो बड़े शहर है वहाँ पर आपको देखने को मिलेगी शहरों में, क्योंकि पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा और जगह कम है यहाँ पर, इसलिए यहाँ पर मल्टी स्टोरीड बिल्डिंग बनाई जाती है। So that's all students, thank you and wait for next video to come.